Good evening everybody, a very good evening to all of you बच्चों। So I am back on the Kreatryx YouTube channel with a Lakshya batch for power electronics. और हम आज स्टार्ट करने वाले हैं बेटा GATE के लिए last unit that is Inverters. तो ये है लेक्चर नंबर 55 मॉड्यूल नंबर 3, जिसमें कि इस लेक्चर में शुभारंभ होने वाला है बेटा Inverters का। एकदम बेसिक से हम लोग Inverters को कवर करेंगे और आज मैं आप लोगों से डिस्कस करूंगा Single Phase Inverters के बारे में। चलिए तो let me start by introducing myself. My name is ankit goyal. I got All India rank 1 twice in GATE in 2014 and 2018. I was awarded gold medal by President of India himself in the year 2013 when I graduated from IIT. Till date, I have trained over 2 lakh students for GATE and ESE and currently I am working as a director at Unacademy for GATE department. अब मेरे बारे में ये सारी बातें बहुत से बच्चे जानते हैं, लेकिन बच्चों मैं कहता हूँ इंपॉर्टेंट क्या है। इंपॉर्टेंट ये बात है कि जो हमारी Kreatryx टीम है, Unacademy टीम है, that is the most hard working team ever, जो कि आपके लिए इतना सारा कंटेंट, इतने सारे इनिशिएटिव लेकर के आती है और ये मेक श्योर करती है ना बेटा कि आप लोग सबसे आगे रहें कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में। जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम आप टारगेट करें, आप ना सिर्फ उसे क्रैक करें बल्कि चकनाचूर कर दें, धुआं धुआं कर दें। और इसके लिए आपके पास इतने सारे इनिशिएटिव आते हैं यूट्यूब के अलावा Unacademy ऐप पे भी। तो बेटा Unacademy ऐप इंस्टॉल कर लो। डेली 11 बजे मैं मशीन्स के क्वेश्चन करा रहा हूँ, आप लोग काफ़ी एंजॉय करोगे उन क्वेश्चंस को। बस आपको क्या करना है, ऐप डाउनलोड करनी है और फिर कोई भी फ्री इनिशिएटिव को अनलॉक कर सकते हो using the code Ankit ESE। और देखो यार, मैं जो भी स्पेशल क्लासेस लेता हूँ उनके लिंक यहाँ पे अपडेट करता हूँ। यहाँ पे अगर आप जाएंगे तो अपकमिंग में मेरी आगे आने वाली सभी स्पेशल क्लासेस आप लोग पाएंगे। इसके अंदर बेटा जो क्लासेस ऑलरेडी हो चुकी हैं वो भी आपको मिलेंगी, like practice series for psu, concept through question, GATE previous year question, GATE practice session, marathon session, हर चीज आपको मिलेगी जो लास्ट ईयर मैंने क्लासेस ली हैं या जो इस ईयर ली हैं, और साथ साथ जो लेने वाला हूं वो भी आपको मिलेंगी अपकमिंग में। डेली 11 बजे याद रहे, मंडे से सैटरडे हम लोग मशीन्स के क्वेश्चन कर रहे हैं। तो मेरे साथ अगर बेटा मशीन के प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल डेवलप करना चाहते हो तो डेली लाइव जुड़ जाया करो फ्री ऑफ कॉस्ट एट 11 AM. चलिए तो आते हैं भाई आज के टॉपिक पे, that is going to be Inverters. तो Inverters के बारे में बातें करेंगे, ठीक है।
तो भाई सबसे पहली बात है इन्वर्टर चीज क्या है। <clears throat> देखो इन्वर्टर एक ऐसी डिवाइस है, ये एक ऐसा सिस्टम है, एक ऐसा सर्किट है जो कि डीसी को एसी में कन्वर्ट करता है at variable voltage and frequency. यानी कि अगर आप इनपुट पे देखें तो यहां पे बेटा आपको फिक्स्ड डीसी इनपुट मिलेगा। जैसे मान लो आपने 50 वोल्ट इनपुट पे लगा दिया, 50 वोल्ट लगा दिया, वो फिक्स है। अब आप जितना अमाउंट ऑफ एसी वोल्टेज चाहो, यानी आप चाहते हो कि 100 वोल्ट मिले, आप चाहते हो 200 वोल्ट मिले, जो भी वोल्टेज आप चाहते हो वो आपको यहां पे आउटपुट में मिल जाएगी। And you can even control the frequency. चाहो तो 50 हर्ट्ज का वोल्टेज बना लो, चाहे तो 100 हर्ट्ज का बना लो, चाहे 150 हर्ट्ज का बना लो। तो यहां पे you can control, you can control the frequency, controllable frequency and controllable voltage. बात समझ में आई? अगर मान लो हम ऐसा बोलते हैं कि भाई V M sine omega T हमें आउटपुट में मिलना चाहिए, तो वी एम को भी आप कंट्रोल कर सकते हो और ओमेगा को भी आप लोग कंट्रोल कर सकते हैं, है ना। जैसे मान लो यहां पे वी डी सी आया और यहां पे V M sine of omega T आया, तो यहां पे बेटा V M is controllable and omega is also controllable, omega is also controllable. आप दोनों चीजों को कंट्रोल कर सकते हैं अपने अनुसार। बात क्लियर हो गई? तो that is what inverter means. Inverter का काम क्या है ये बात समझ में आई सब लोगों को? अब सर इन्वर्टर यूज कहां होता है? इन्वर्टर यूज कहां होता है बेटा? आप सबसे पहला एप्लीकेशन जानते हो अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई, यूपीएस के अंदर। यूपीएस के अंदर हम जानते हैं इन्वर्टर का यूज होता है। और इन्वर्टर का यूज कहां होता है? एचवीडीसी में यूज हो सकता है। एचवीडीसी में सेंडिंग एंड पे रेक्टिफायर लगता है और बेटा रिसीविंग एंड पे इन्वर्टर लगता है। तीसरा आप यूज कर सकते हो सोलर पावर कन्वर्टर। देखो जो सोलर पावर होती है बेटा that is DC in nature, जबकि जो हमारे पावर सिस्टम में करंट या वोल्टेज प्रपोगेट करते हैं that is AC in nature. तो आप सोलर पावर कन्वर्टर के माध्यम से या फिर इन्वर्टर के माध्यम से आप सोलर पावर को डीसी से एसी में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है।
और बेटा बहुत जगह क्या होता है, जैसे इलेक्ट्रिक व्हीकल के अंदर भी इन्वर्टर यूज किया जा सकता है, क्योंकि वहां पे क्या होगा, अगर आप एसी मोटर यूज कर रहे हो लेकिन एसी मोटर को आप चला रहे हो एक बैटरी से, है ना। अब बैटरी तो देगी डीसी, जबकि एसी मोटर को क्या चाहिए, एसी। तो आप बीच में क्या अप्लाई कर सकते हो, एक inverter which will convert DC to AC in order to drive an electric vehicle. समझ में आया? इलेक्ट्रिक व्हीकल के अंदर भी बेटा you can make use of a inverter. तो ये कुछ एप्लीकेशंस होती हैं जहां हमें इन्वर्टर देखने मिलता है, बट मोस्ट कॉमनली अगर मैं बात करूं एज अ कॉमन मैन तो हमें यूपीएस के अंदर इन्वर्टर का एप्लीकेशन देखने मिलता है। बल्कि हम कॉमन लैंग्वेज में तो उसे घर पे इन्वर्टर भी बोलते हैं कि भाई हमने घर पे इन्वर्टर लगवा लिया फॉर पावर बैकअप। तो इन्वर्टर के अंदर क्या होता है भाई, <clears throat> जब अगर हम बात करें, जब इलेक्ट्रिसिटी सप्लाइड होती है तब हमारा इन्वर्टर के अंदर एक रेक्टिफायर होता है which converts AC to DC and charges the battery. और जैसे ही सप्लाई डिस्कनेक्ट होती है वैसे ही बैटरीज के बाद एक इन्वर्टर लगा होता है which will convert DC to AC and supply AC power to our home, है ना। लेकिन आप एक चीज बहुत अच्छे से जानते हो बेटा कि यहां पे perfect sinusoid is not possible. Power electronics का सबसे बड़ा ड्रॉबैक होता है हार्मोनिक्स, यानी यहां पे आपको परफेक्ट साइनोसॉइड तो नहीं मिलेगा, यूजुअली स्क्वायर वेव मिल सकती है, क्वाजी स्क्वायर वेव मिल सकती है, but that always contain harmonic. तो इन्वर्टर के अंदर ना एक बहुत बड़ा चैलेंज ये भी होता है कि कैसे हार्मोनिक्स को मिनिमाइज करके we can control the quality of the output, we can improve the quality of the output. मैं आपको बताता हूं बेटा, रिसेंटली एक दो साल पहले की बात ही है, मैं किसी शॉप पे, इन्वर्टर की शॉप पे गया, मैंने वहां पे देखा जो लेटेस्ट मॉडल इन्वर्टर का उनके पास रखा था ना, उसमें क्या लिखा था कि भाई साइनोसोइडल आउटपुट देगा, यानी उनकी जो टेक्नोलॉजी वो यूज कर रहे हैं that is actually minimising the harmonic. देखो परफेक्ट साइनोसोइड तो कोई नहीं दे सकता, बट हाँ ये जरूर मेक श्योर कर सकते हैं कि जो लोअर ऑर्डर हार्मोनिक है जो कि ज्यादा खतरनाक होते हैं, आप उनको एलिमिनेट कर दो तो हार्मोनिक का कंटेंट कम हो जाएगा, या फिर ऐसा कह दो अगर टेक्निकल भाषा में बात करें टीएचडी कम कर दो, टोटल हार्मोनिक डिस्टॉर्शन को कम कर दो, तो waveform will resemble a sinusoid. तो लिख देते हैं प्योर साइन वेव, लेकिन मिल नहीं पाता है कभी भी प्योर साइन वेव बेटा। हार्मोनिक्स को 100% एलिमिनेट करना ये तो भगवान के बस की भी नहीं है, इंसान क्या चीज है, ठीक है, हार्मोनिक्स रहेंगे।
अब देखो जब इन्वर्टर की बात करते हैं तो हम लोग कौन-कौन से इन्वर्टर बेटा पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर के अंदर। वोल्टेज सोर्स इन्वर्टर, इसके अंदर आज मैं आपको कवर कराऊंगा सिंगल फेज हाफ ब्रिज। फिर हम लोग मंडे देखेंगे सिंगल फेज फुल ब्रिज, फिर हम थ्री फेज पे जाएंगे 120 and 180 degree conduction mode. Current source inverter के अंदर आप single phase current source inverter देखोगे और ऑटो कम्यूटेटेड सीक्वेंशियल इन्वर्टर। तो बेटा दो तरह के करंट सोर्स इन्वर्टर आप देखने वाले हो और चार तरह के वोल्टेज सोर्स Inverters आप लोग देखने वाले हो। तो ये हमारा इस चैप्टर का कंसेप्ट रहेगा। इसके बाद एंड ऑफ द चैप्टर मैं आपको पढ़ाने वाला हूं pulse width modulation. Pulse width modulation के अंदर हम लोग क्या पढ़ेंगे कि कैसे पल्स की विड्थ को वेरी करके हार्मोनिक्स को एलिमिनेट किया जाता है और हार्मोनिक्स एलिमिनेट करने के अलावा पल्स विड्थ को वेरी करके कैसे हम लोग जो है आरएमएस वैल्यू को कंट्रोल कर सकते हैं। सर ये पल्स विड्थ क्या होता है? पल्स विड्थ का मतलब ये होता है बेटा, जैसे अगर मान लो आपके पास स्क्वायर वेव आ रही है तो स्क्वायर वेव की विड्थ कितनी है, यानी कि उसका टी ऑन कितना है। तो अगर मैं टी ऑन को कंट्रोल कर लूं then I can control the RMS value as well as I can eliminate the harmonic. ठीक है आशुतोष बेटा एक चीज बताओ, Power Electronics अभी से स्टार्ट कर रहे हो या शुरू से पढ़ रहे हो? क्योंकि अगर शुरू से पढ़ रहे हो तो बेटा मैंने फोरियर सीरीज में जब मैंने Power Electronics का लेक्चर नंबर 1 लिया था वहां फोरियर सीरीज डेराइव कराई थी, वहां मैंने स्क्वायर और क्वाजी स्क्वायर बताया था। फिर रेक्टिफायर में फिर हमने देखा स्क्वायर वेव और क्वाजी स्क्वायर वेव। अब आप पूछ रहे हो क्वाजी स्क्वायर वेव क्या होता है, इसका तो यही मतलब है कि पीछे का पूरा गायब है। ठीक है चलो तो आगे बढ़ते हैं यार। अब सर ये वीएसआई और सीएसआई में क्या डिफरेंस है? वीएसआई का मतलब होता है बेटा वोल्टेज सोर्स इन्वर्टर, यानी एक ऐसा इन्वर्टर जिसमें supply is a voltage source. और सीएसआई क्या चीज होती है सर? सीएसआई होता है बेटा करंट सोर्स इन्वर्टर, यानी जहां पे source is actually a current source. ठीक है, तो VSI and CSI। VSI के अंदर बेटा supply is a voltage source and CSI के अंदर supply is a current source. अब देखो अगर वीएसआई की बात करें बेटा तो V naught जो होता है वो सोर्स के अनुसार डिसाइडेड होता है, यानी आउटपुट पे जो वोल्टेज मिल रही होगी वो इस बात पे डिपेंड करेगी कि आपने सप्लाई कितनी लगाई है। ठीक है, तो यहां पे मेरे बच्चों जो V naught होता है, V naught is a function of source voltage, और जो आई नॉट है, I naught depends on the load. I naught किस पे डिपेंड करता है? लोड पे। यहां बेटा जस्ट उल्टा होता है, यहां पे I naught is a function of I S and V naught depends on the load. बात समझ में आ रही है? तो बेटा वोल्टेज सोर्स इन्वर्टर में आउटपुट वोल्टेज सोर्स वोल्टेज पे डिपेंड करेगी और करंट इस बात पे डिपेंड करेगा लोड कैसा है। अब करंट सोर्स इन्वर्टर को समझ लो, वो इसका डुअल है, तो वहाँ जो आउटपुट करंट है वो सोर्स करंट पे डिपेंड करेगा और वो वोल्टेज जो है we not जो है वो डिपेंड करेगी लोड पे, kind of a dual of each other. तो वीएसआई का डुअल होता है सीएसआई। यहाँ पे बेटा डिवाइस यूज होती है unipolar and bidirectional, unipolar and bidirectional. तो इसके लिए जो बेस्ट डिवाइस होती है ना बेटा वो होती है मॉसफेट, क्योंकि मॉसफेट में एंटी पैरेलल डायोड होने के कारण इट इज बाई डायरेक्शनल और वो सिर्फ फॉरवर्ड वोल्टेज को ब्लॉक करता है। तो सर यहाँ बाई डायरेक्शनल डिवाइस क्यों चाहिए? बेटा यहाँ बाई डायरेक्शनल इसलिए चाहिए होती है डिवाइस क्योंकि यहाँ पे जो आपका करंट है वो लोड पे डिपेंड करता है। करंट अगर लोड पे डिपेंड करता है बेटा तो क्या होता है कि करंट पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है। तो आपको डिवाइस ऐसी चाहिए जो कि पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों करंट कैरी कर सके, दैट इज बाई डायरेक्शनल। और सीएसआई अगेन इसका डुअल है, सीएसआई इसका डुअल है, तो डुअल अगर है तो यहाँ पे डिवाइस चाहिए बाइपोलर एंड यूनिडायरेक्शनल। इसका बेस्ट एग्जांपल है एससीआर या फिर जीटीओ, ठीक है। तो सीएसआई के अंदर आप देखोगे अक्सर हम एससीआर का यूज कर लेते हैं, जबकि वीएसआई में एससीआर नहीं यूज करते। या पता है अगर एससीआर यूज करोगे तो यहाँ पे एससीआर के साथ आपको एक एंटी पैरेलल डायोड बाहर से लगाना पड़ेगा। देखो मॉसफेट के अंदर तो एंटी पैरेलल डायोड इनबिल्ट है, लेकिन एससीआर को अगर बाई डायरेक्शनल मिलना बनाना है then you have to make use of a anti parallel diode. यहाँ पे शॉर्ट सर्किट कंडीशन सिवियर होती है, क्यों भाई? यहाँ पे एक वोल्टेज सोर्स की तरह ये सर्किट काम कर रहा है। अब वोल्टेज सोर्स को अगर आप शॉर्ट कर दोगे तो ऑब्वियसली बहुत ही high amount of current flow करेगा, लेकिन यहाँ पे ये करंट सोर्स है बेटा, तो यहाँ पे अगर शॉर्ट सर्किट कर भी दिया, I naught can not be greater than I S, ये हमेशा I S से छोटा ही रहेगा, है ना। करंट सोर्स को शॉर्ट सर्किट कर सकते हैं, कोई समस्या नहीं होती, लेकिन वोल्टेज सोर्स को कभी भी शॉर्ट सर्किट नहीं कर सकते। बात समझ में आ रही है? Voltage source can never be shorted, whereas a current source can be shorted. ठीक है, ये क्लियर हुआ भाई?
हाँ भाई, तो क्वेश्चन क्या है सर, मैं कॉलेज स्टूडेंट हूँ, इस ईयर मशीन छोड़ के पावर सिस्टम पढ़ना चाहता हूँ, प्लीज हेल्प। अब बेटा इसमें मैं कैसे हेल्प करूँ, पावर सिस्टम 2 के अंदर मशीन, सिंक्रोनस मशीन का यूज़ है, बताओ मैं इसमें क्या मदद करूँ आपकी। अब मैं ये पावर सिस्टम का सिलेबस तो नहीं बदलवा सकता गेट वालों से कि कह दूँ भाई पावर सिस्टम 2 पूरा हटा दो, पावर सिस्टम 1 से ही सवाल पूछना है ना। सिंक्रोनस के बिना पावर सिस्टम 2 नहीं अच्छे से समझ आ सकता, ठीक है। क्वेश्चन करने लायक कर सकते हो एज सच, बट जो भी कॉन्सेप्ट है, रीजनिंग है, लॉजिक है, वहाँ आपको छोड़ना पड़ेगा, वहाँ आपको स्किप करना पड़ेगा कि भाई ये लॉजिक मुझे समझ नहीं आएगा, कोई बात नहीं, जाने देते हैं। दूसरा क्वेश्चन ये है कि सर पीडीएफ मिलेगी या नोट करें? बेटा नोट कर लो, पीडीएफ मैंने यूट्यूब पे देना बंद कर दिया है। Now PDF is only provided for plus and the special classes, YouTube पे नहीं, ठीक है। चल, तो हमें वीएसआई और सीएसआई के अंदर डिफरेंसेस तो क्लियर हो गए। तो मेजर डिफरेंस याद रखिएगा बेटा, एक तो डिवाइस का कि यहाँ पे यूनिपोलर और बाईडायरेक्शनल होती है, यहाँ पे बाईपोलर और यूनिडायरेक्शनल। दूसरी बात क्या ध्यान रखेंगे कि यहाँ पे सप्लाई एक वोल्टेज सोर्स है और यहाँ पे सप्लाई एक करंट सोर्स है। बिल्कुल गौरव सिंक्रोनस पढ़ के कर सकते हो। अब आते हैं भाई पहले इन्वर्टर पे, single phase half bridge inverter. Single phase half bridge inverter. अब ब्रिज क्या होता है बेटा? ब्रिज आपने जब रेक्टिफायर में देखा था तो वहाँ पे भी चार स्विचेस थे, तो यहाँ हाफ ब्रिज का मतलब होता है कि there are only two switches. तो देखो यहाँ पे क्या होता है, सप्लाई को ना दो इक्वल वोल्टेज सोर्स में बांट दिया जाता है, वीडीसी की जगह वीडीसी बाई टू और वीडीसी बाई टू। यहाँ पे ये जो स्विच है, आपने देखो यहाँ पे क्या बनाया ना, अगर आप ध्यान दो तो यहाँ पे हमने एक एंटी पैरेलल डायोड दिखाया है। ये एंटी पैरेलल डायोड क्यों दिखाया है? क्योंकि स्विच हमें बनाना था यूनिपोलर एंड बाईडायरेक्शनल। तो जो स्विच है वो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में करंट कैरी करेगा और डायोड अपोजिट डायरेक्शन में करंट को कैरी करेगा, इसीलिए हमने एक एंटी पैरेलल डायोड दिखा दिया। अगर मॉसफेट, अगर मॉसफेट होगा तो, तो कोई दिक्कत ही नहीं है, और मॉसफेट नहीं होगा तो बाहर से एक डायोड लगाना पड़ेगा। विक्रम बेटा नेक्स्ट टू नेक्स्ट वीक आपका खत्म हो जाएगा गेट का सिलेबस, ठीक है। लास्ट चैप्टर पे आ गए, Inverters पे हार्डली 10 घंटे 12 घंटे मैक्सिमम लगेगा, ठीक है। तो यहाँ तक हमें बात क्लियर हो गई भाई, यहाँ तक हमें बात क्लियर हो गई। अब यहाँ पे देखो दो स्विचेस हैं एस वन एस टू, इनके दो एंटी पैरेलल डायोड हैं डी वन और डी टू। यहाँ पे ये लोड का आउटपुट वोल्टेज है वी नॉट और ये लोड का आउटपुट करंट है आई नॉट। अब यहाँ पे हमें क्या देखना होता है बेटा, सबसे पहले यहाँ पे क्वाड्रेंट्स की बात की जाती है। सर क्वाड्रेंट्स कैसे, याद करो बेटा जब मैंने टाइप ऑफ चॉपर पढ़ाया था, A B C D type of chopper, वहाँ मैंने आपको अलग-अलग केसेस में अलग-अलग टाइप के आउटपुट निकलवाए थे कि we not क्या होगा, आई नॉट क्या होगा, ठीक है। तो देखो भाई, तो यहाँ पे हम लोग क्या कहते हैं, two switches with two anti parallel diodes are used, ठीक है, दो स्विचेस विद दो एंटी पैरेलल डायोड यूज किए जाते हैं, ठीक है भाई। अब देखो बेटा, जब S1 on होगा तब क्या होगा, ध्यान से देखिएगा मेरे बच्चों। जब S1 on होगा तो देखो VDC का पॉजिटिव टर्मिनल V naught के पॉजिटिव से जुड़ेगा और VDC का नेगेटिव टर्मिनल नेगेटिव से। VDC by two का पॉजिटिव टर्मिनल पॉजिटिव से जुड़ेगा और नेगेटिव टर्मिनल नेगेटिव से जुड़ेगा, तो यानी कि यहाँ पे V naught की वैल्यू आ जाएगी VDC by two. और सर अगर करंट देखें बेटा, करंट कैसे चलेगा, ध्यान से देखिएगा, करंट ऐसे पॉजिटिव टर्मिनल से निकल के नेगेटिव में अंदर जाएगा, तो जो डायरेक्शन आई नॉट की दिखा रखी है एक्चुअली उसी डायरेक्शन में आपका करंट भी आने वाला है। यानी हम यहाँ पे ये कह सकते हैं that I naught will be positive, ठीक है। अब देखो बेटा, जैसे ही D1 on कर देते हो, अगर D1 on हो जाता है, D1 और S1 हैं तो पैरेलल ही ना, अगर D1 और S1 मेरे बच्चे पैरेलल हैं तो वोल्टेज तो दोनों केसेस में सेम आएगी। अगर D1 on हुआ तब भी तो देखो पॉजिटिव टर्मिनल D1 के थ्रू लोड के पॉजिटिव से कनेक्ट होगा और नेगेटिव टर्मिनल नेगेटिव से। देखो जरा, D1 on होगा तब भी तो पॉजिटिव टर्मिनल पॉजिटिव से और नेगेटिव नेगेटिव से होगा, लेकिन बेटा D1 on हो जाने से ना करंट उल्टा फ्लो करेगा, क्योंकि डायोड करंट ले जाता है एनोड से कैथोड, तो D1 anti parallel होने के कारण वोल्टेज तो सेम देगा, लेकिन it will carry a current in the reverse direction. तो यहाँ पे होगा क्या कि V naught तो अभी भी VDC by two ही आएगा, लेकिन I naught will be negative. अब अगर आपको ये लग रहा है कि सर आई नॉट नेगेटिव कैसे हो सकता है, थोड़ा टाइम रुको, जब हम ग्राफ बनाएँगे तो मैं आपको क्लियरली शो करूँगा कि आई नॉट नेगेटिव क्यों आता है और कैसे आ सकता है। तो ये S1 और D1 की बात हो गई भाई। अगर मान लें यहाँ पे कि S2 on होता है अगर मान लें कि भाई S2 ऑन होता है तो S2 ऑन होने से क्या होगा, देखो ये जो नेगेटिव टर्मिनल है बेटा, ये मेरा पॉजिटिव से जाके जुड़ेगा और पॉजिटिव वाला नेगेटिव से। देखो जरा, नेगेटिव टर्मिनल बैटरी का लोड के पॉजिटिव से जुड़ रहा है और पॉजिटिव टर्मिनल नेगेटिव से, इस कारण से V naught आता है minus V D C by two. और सर करंट कैसे फ्लो करेगा बेटा, देखो करंट कैसे फ्लो करेगा, current will flow like this, positive से निकल के नेगेटिव में, यानी आई नॉट से उल्टा जा रहा है। देखो जरा यहां पे राइट में जा रहा है करंट, जबकि आई नॉट दिखाया है लेफ्ट में, तो यानी यहां पे आपका जो करंट आएगा that will be negative in value. अगर D2 ऑन करें, अब तो आप समझ चुके हो बेटा एंटी पैरेलल डायोड ऑन करने से वोल्टेज पे कोई असर नहीं पड़ता, लेकिन करंट पलट जाता है, करंट पलट जाता है भाई। एंटी पैरेलल डायोड ऑन करने से voltage remains unaffected but current reverses. तो यहां पे देखो अगर एंटी पैरेलल डायोड ऑन भी होगा तब भी मेरे बच्चे ये जो नेगेटिव टर्मिनल है ना, ये जाके पॉजिटिव से ही जुड़ेगा। देखो बैटरी का नेगेटिव टर्मिनल लोड के पॉजिटिव से जुड़ रहा है तो इट विल बी माइनस। लेकिन अब करंट कैसे फ्लो करेगा, करंट ऐसे फ्लो करेगा, डायोड में एनोड से कैथोड जाता है ना करंट, ऐसे जाएगा। तो जो आई नॉट की डायरेक्शन है उसी डायरेक्शन में मेरा करंट भी आ रहा है, यानी करंट विल बी पॉजिटिव। तो आप क्या समझे बेटा, anti parallel diode never changes the polarity of voltage across the load but it reverses the output current. ठीक है, ये सीखने मिली हमें बात। हम लोग क्या बोलेंगे, anti parallel diode, anti parallel diode does not impact, does not impact output voltage but reverses the current flow, reverses the current flow. ठीक है, रिवर्स बायस कैसे हो गया भाई दामोदर जी, अब तक क्या पढ़े हो फिर बेटा?
अगर आप ये चीज पढ़े हो मेरे भाई कि इंडक्टिव लोड के अंदर अगर रेक्टिफायर की बात करें, इंडक्टिव लोड के अंदर इवन नेगेटिव हाफ साइकिल में भी डिवाइस कंडक्ट कर गई थी, तब तो आपने नहीं बोला रिवर्स बायस होगा। मैंने आपको क्या बताया, Power Electronics का पहला प्रिंसिपल है कि डायोड का कंडक्शन करंट से देखना है, वोल्टेज से नहीं। क्योंकि अगर आप बेटा वोल्टेज से बोलोगे ना कि सर ये तो रिवर्स बायस हो गया, सर ये तो पॉजिटिव इधर से जुड़ गया और नेगेटिव इधर से जुड़ गया, सर ये तो रिवर्स बायस हो गया, तो बेटा बीच में लोड को क्यों खा गए? लोड के अक्रॉस भी तो कुछ वोल्टेज है। ऐसा थोड़ी कह सकते हो कि डायोड रिवर्स बायस हो गया, समझ रहे हो? लोड का वोल्टेज भी हमको देखना पड़ेगा। दूसरी बात क्या है, मैंने आपको क्या बताया कि जब जब करंट देखोगे, अगर करंट को एक रास्ता चाहिए, इंडक्टर कहता है कि भाई मुझे तो करंट फ्लो कराना है, तो डायोड को मजबूरन कंडक्ट करना पड़ेगा in order for current to flow. ठीक है, ये चीज मैंने Power Electronics के बेसिक नियमों में बताई थी कि भैया जहाँ इंडक्टर आ जाए वहाँ करंट के थ्रू देखना होता है, क्योंकि इंडक्टर के अंदर करंट can not change instantly. अब यहाँ अगर एनालॉग वाले नियम लगाओगे तो वो नहीं चल पाएँगे। और क्यों नहीं चल पाएँगे? क्योंकि बेटा एनालॉग में ज्यादातर लोड या तो रेजिस्टिव या कैपेसिटिव होते हैं, इंडक्टेंस की वहाँ बात नहीं करते हैं। ठीक है, इसीलिए वहाँ सारी बातें वोल्टेज से होती हैं और यहाँ पे सारी बातें करंट से। तो देखो बेटा, अगर क्वाड्रेंट की बात करें तो देखो V naught positive, I naught positive, first quadrant गया एस वन को, V naught positive, I naught negative, second quadrant गया डी वन को, V naught negative, I naught negative, third quadrant गया एस टू को, V naught negative but I naught positive, fourth quadrant गया डी टू को। तो बेटा हमेशा ध्यान रखना है इन्वर्टर के अंदर कि जब जब स्विच कंडक्ट करता है तब तब आपको फर्स्ट या थर्ड क्वाड्रेंट ही मिलता है। स्विचेस के केस में सिर्फ आपको क्या मिलता है, फर्स्ट और थर्ड क्वाड्रेंट। और डायोड्स के केस में क्या मिलता है भाई, डायोड्स के केस में सेकंड और फोर्थ क्वाड्रेंट। यानी आप ये कह सकते हो जब स्विच कंडक्ट करता है ना तो we not और आई नॉट की पोलैरिटी सेम होती है। स्विच के चलते we not और आई नॉट की पोलैरिटी सेम होती है, और डायोड्स जब चलते हैं तो we not और आई नॉट की पोलैरिटी अपोजिट होती है। यानी बेटा स्विच जब चलेगा तो पावर will be positive और जब डायोड चलेगा तो पावर विल बी नेगेटिव। इससे क्या समझे कि डायोड जो है ना पावर को वापस भेजता है। डायोड पावर को डीसी से एसी की जगह एसी से डीसी भेजता है, या ये कह दो diode always returns the power back to the source, वहीं switch brings the power from source to the load. समझ गए? जैसे ऐसे सोचो, मान लो इंडक्टर लगा है, तो इंडक्टर जब चार्ज हो रहा है तो पावर जा रही है सोर्स से लोड के अंदर, और जब इंडक्टर डिस्चार्ज होगा, ठीक है, जब इंडक्टर डिस्चार्ज होगा तो पावर जाएगी वापस लोड से सोर्स के अंदर, और लोड से सोर्स जब पावर जाएगी that will go through a diode, that will go through a diode and not through the switch. ठीक है सौम्या बेटा कहाँ गायब थे इतने दिन से? मैंने बता तो रखा है पीडीएफ अब बंद हो गया है। अब देखो यहाँ पे काम कैसे किया जाता है। काम ऐसे करते हैं कि पहली हाफ साइकिल में आप स्विच वन को ऑन करते हो। देखो डायोड आपके हाथ में नहीं है, करंट अगर पलटी मारेगा तो डायोड अपने आप ऑन हो जाएगा, डायोड आप कंट्रोल नहीं कर सकते। तो आप सिर्फ किसको कंट्रोल करेंगे? स्विच को। तो स्विच को अगर आपने ऑन किया एस वन को, तो V D C by two आएगा। ठीक है, और अगर बेटा आप टी बाय टू से टी तक की बात करें तो यहां पे आप एस टू को ऑन करेंगे and V naught will be minus V D C by two. तो सर ये हाफ हाफ साइकिल क्यों लिया, चॉपर की तरह टी ऑन और टी तक क्यों नहीं लिया? क्योंकि बेटा यहां मुझे प्योर एसी चाहिए, और प्योर एसी वो होता है जिसका एवरेज जीरो होता है, और एवरेज जीरो के लिए जितना पॉजिटिव उतना ही नेगेटिव मिलना चाहिए। तो अगर पॉजिटिव नेगेटिव बराबर होगा तभी एक प्योर एसी कहलाएगा, और प्योर एसी चाहिए when we talk about inverter. ठीक है, तो अब वेवफॉर्म्स पे आते हैं। अर्नब मेरे भाई, मुझे कोई आपदा नहीं है, कोई समस्या नहीं है पीडीएफ देने में, समस्या है सिर्फ अटेंडेंस से। अब आप लोग अटेंडेंस नहीं लाओगे, ये सोचोगे सर तो फिर भी मेहनत करते रहें, सर हमारे लिए सब कुछ करते रहें, तो बेटा फिर मैं कुछ नहीं कर सकता। यूट्यूब पे अगर हम फीस चार्ज नहीं कर रहे तो अटेंडेंस चार्ज कर रहे हैं। अब ये आप लोगों के ऊपर है, आप कैसे मैनेज करते हो। ठीक है, कुछ चीज़ें ना लाइफ में अर्न करनी चाहिए रेदर देन डिमांड। अगर आप लोग अटेंडेंस लाओगे तो you are earning the right to get PDF, है ना। उसमें फिर मैं कौन होता हूँ रोकने वाला। मैं तो खुशी खुशी बेटा आपके लिए दस इनिशिएटिव और ले आऊँ, लेकिन आप लोग सपोर्ट तो करो।
मैं यूट्यूब पे बेटा फ्री ऑफ कॉस्ट जो भी पढ़ा रहा हूँ, मेहनत कर रहा हूँ, वो दो चार बच्चों के लिए थोड़ी ना कर रहा हूँ कि दो चार बच्चे मेरी क्लास में आ जाएं। चलो अब देखो भाई, यहां पे ये है टी बाई टू, ये है टी, ये है थ्री टी बाई टू। अब यहां पे बेटा सबसे पहले स्विच वन की अगर बात करें तो स्विच वन को जो हम ट्रिगर करते हैं वो कहां से कहां करते हैं? जीरो से टी बाई टू में। कहां से कहां करते हैं भाई? जीरो से टी बाई टू में। फिर टी से थ्री टी बाई टू में एक पीरियड के बाद, ठीक है। तो हम स्विच को जीरो से टी बाई टू, फिर टी से three T by two switch one को ट्रिगर करते हैं। अगर स्विच टू की मैं बात करूं भाई, अगर मैं स्विच टू की बात करूं तो इसको ट्रिगर करना है टी बाई टू से लेके टी तक। कहां से कहां तक ट्रिगर करना है? टी बाई टू से लेके टी तक, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई भाई। तो ये इस तरह से ट्रिगरिंग होगी। अब मैंने आपको क्या बताया, अगर वी नॉट की बात करें भाई, अगर वी नॉट की मैं बात करूं तो वी नॉट के अंदर ना दो लेवल पॉसिबल हैं। कौन कौन से दो लेवल सर? एक तो बेटा V D C by two और एक minus V D C by two, ठीक है। तो जब वी नॉट की बात आती है तो देखो जब स्विच वन ऑन होगा तब आएगा V D C by two, ठीक है। और जब स्विच टू ऑन होगा तो minus V D C by two, फिर स्विच वन ऑन होगा फिर से plus V D C by two, ठीक है। तो ये बन गया। तो ये ऊपर वाला लेवल क्या है, V D C by two और minus V D C by two. अब देखो बेटा, मैंने आपको वोल्टेज सोर्स इन्वर्टर के अंदर एक चीज बताई थी, ठीक है। हाँ, Power Electronics इस साल का तो लास्ट सब्जेक्ट होगा, maybe next year something else है ना, बट इस ईयर का लास्ट सब्जेक्ट है। हाँ, अब मैंने आपको क्या एक चीज बताई थी भाई यहां पे कि आपका जो वी नॉट का वेवफॉर्म है वो तो सोर्स पे डिपेंड कर रहा है, यानी V D C by two और minus V D C by two. But जो करंट आता है बेटा, current always depends on the load. तो यहां अलग-अलग लोड लेकर के करंट ड्रॉ किया जाता है। जैसे अगर मैं बात करूं आप लोगों से रेजिस्टिव लोड की, तो रेजिस्टिव लोड के अंदर बेटा आई नॉट में क्या होगा? रेजिस्टिव लोड के अंदर अगर बात करें तो आई नॉट की वेवफॉर्म वोल्टेज के जैसी आएगी। आप लोग रेजिस्टेंस के बारे में एक चीज जानते हो, रेजिस्टेंस में करंट और voltage are proportional to each other, तो वी नॉट और आई नॉट की वेवफॉर्म सेम आती है। यानी मेरे बच्चों अगर आप ध्यान से सोचो, वी नॉट और आई नॉट की पोलैरिटी हमेशा सेम है, वी नॉट और आई नॉट की पोलैरिटी हमेशा सेम है। अगर वी नॉट और आई नॉट की पोलैरिटी हमेशा सेम है तो एक बात पे ध्यान लगाना, कभी भी डायोड कंडक्ट ही नहीं करेगा। डायोड तब कंडक्ट करता है जब वी नॉट और आई नॉट की पोलैरिटी अलग-अलग आती है। तो यानी यहां पे सिर्फ स्विचेस कंडक्ट करेंगे S one, S two, S one. बात समझ में आ गई? ठीक है, तो मैं यहां पे लिख देता हूं for resistive load free wheeling diode कह दो, एंटी पैरेलल डायोड कह दो, कुछ भी कह सकते हो, फ्री व्हीलिंग और anti parallel diode does not conduct. ठीक है, समझ में आ गई ये बात? तो ये पॉइंट आप लोग नोट डाउन कर लेना कि भाई आर लोड में कभी भी एंटी पैरेलल डायोड कंडक्ट ही नहीं करेगा। ठीक है, क्या होता है जब जब डायोड कंडक्ट करता है तब वी नॉट और आई नॉट की पोलैरिटी अपोजिट होती है, जब तो डायोड सेकंड और फोर्थ क्वाड्रेंट में था। चलो अब इसके बाद भाई बाकी लोड्स के बारे में भी बताओ सर, फिर हमको बाकी लोड्स के बारे में भी बात कर लेते हैं भाई। देखो जैसे मैं बात करना चाहूंगा प्योरली इंडक्टिव लोड के बारे में, इसके अलावा आर एल लोड के बारे में, इसके अलावा R L C under damped and R L C over damped. ठीक है, अब देखो सबसे पहले अगर मैं आई नॉट वर्सेस टी की बात करूं इंडक्टिव लोड के लिए, अब एक सिंपल सी बात है बेटा, अगर एक प्योर इंडक्टर के लिए, प्योर इंडक्टर के लिए आउटपुट वोल्टेज या प्योर इंडक्टर का वोल्टेज अगर स्क्वायर वेव है तो current will always be a triangular wave. ठीक है, current will always be a triangular wave. तो इसको थोड़ा नीचे ले लेते हैं। ठीक है, अब अगर बेटा यहाँ पे करंट का ट्रायंगुलर वेव आपको बनाना है तो मैंने क्या किया ना, मैंने हाइट्स फिक्स कर देती है, ठीक है। ये करंट का पीक वैल्यू हो गया और नेगेटिव पीक। सर नेगेटिव और पॉजिटिव पीक बराबर क्यों बना रहे हो? बेटा नेगेटिव और पॉजिटिव पीक बराबर बनाने के पीछे एक सिंपल सा कारण है that the output will be purely AC. अगर प्योर एसी है ना तो ऊपर और नीचे बराबर ही होना चाहिए, तभी प्योर एसी बन सकता है। सही बात है, ये बात मानते हैं सभी लोग, pure AC will always be symmetric about time axis. तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, देखो कैसे बनाते हैं ना, कि नेगेटिव से पॉजिटिव तक पॉजिटिव वोल्टेज में इंडक्टर चार्ज हो रहा है। अब आप में से बहुत सारे लोग पूछेंगे कि सर ये करंट का ग्राफ जीरो से स्टार्ट क्यों नहीं किया, है ना। ये बात आपके माइंड में आएगी कि सर करंट का ग्राफ जीरो से स्टार्ट क्यों नहीं किया, नेगेटिव मैक्सिमम से स्टार्ट क्यों किया। करेक्ट बात है भाई, ये बात आ रही है दिमाग के अंदर कि यहाँ नेगेटिव मैक्सिमम से क्यों स्टार्ट किया, करने के लिए तो जीरो से भी कर सकते थे। बेटा उसका एक बहुत बेसिक सा रीजन है। बेसिक सा रीजन क्या है कि इंडक्टर के करंट का ना मुझे एवरेज जीरो दिखाना है, तभी वो प्योर एसी हो सकता है। और एवरेज जीरो दिखाने के लिए जितना वो जीरो के ऊपर है उतना ही वो जीरो के नीचे होना चाहिए, इसीलिए मैंने जीरो के अबाउट सिमेट्रिक ड्रॉ किया है। ठीक है, हम क्या बोल रहे हैं, फॉर प्योर इंडक्टिव लोड अगर we not हमारा एक स्क्वायर वेव है तो I naught is a triangular wave. I naught क्या है, एक ट्रायंगुलर वेव है। अब अगर ऐसा है कि we not square और आई नॉट ट्रायंगुलर, तो हम क्या बोल रहे हैं, we have drawn, we have drawn I naught symmetrical about, symmetrical about time axis. इससे हुआ क्या कि I naught average is zero and it is pure AC. ठीक है, अब यहाँ पे बेटा अगर ध्यान से देखा जाए, ठीक है, अगर ध्यान से देखा जाए, नहीं बेटा सब्जेक्ट तो चलते रहते हैं Unacademy प्लस पे, कंप्लीट कहाँ से हो जाएँगे अभी, अभी तो मैंने पावर सिस्टम स्टार्ट किया है, अब इसके बाद Power Electronics पढ़ाऊँगा प्लस पे। देखो अब ध्यान से देखना बेटा, Please watch it carefully. देखो मैं आपको बताता हूं, हाँ देखो मेरे भाई, यहां पे अगर आप देखें तो वी नॉट तो पॉजिटिव है लेकिन आई नॉट नेगेटिव आ रहा है, तो यहां डी वन कंडक्ट कर रहा है। यहां पे दोनों पॉजिटिव आ रहे हैं तो एस वन कंडक्ट कर रहा है। यहां पे वी नॉट तो नेगेटिव है लेकिन आई नॉट पॉजिटिव आ रहा है, तो यहां पे डी टू कंडक्ट कर रहा है। यहां दोनों नेगेटिव आ रहे हैं तो एस टू। तो अब अगर आप ध्यान से सोचो बेटा यहां पे, तो यहां पे हो क्या रहा है मेरे बच्चों कि ये जो टाइम है ना टी बाय फोर, ये जो टाइम है T by four mid point, तो टी बाय फोर में कंडक्ट कर रहा है आपका डायोड, फिर अगले टी बाय फोर इंटरवल के लिए कंडक्ट कर रहा है स्विच, फिर अगले टी बाय फोर के लिए फिर से डायोड, और फिर अगले टी बाय फोर के लिए फिर से स्विच, ठीक है, फिर से स्विच, ठीक है भाई, ये बात समझ में आई? नहीं बेटा, पॉजिटिव से शुरू करते तो आशुतोष, जब वोल्टेज पॉजिटिव थी तो करंट बढ़ता जाता ऐसे ऊपर, फिर घटते हुए नीचे आता, तो ट्रायंगल तो जीरो के ऊपर बन गया ना, एवरेज जीरो कैसे आएगा सोचो। अगर यही ग्राफ जीरो से स्टार्ट करते तो जीरो से पहले बढ़ता, फिर जीरो से गिर जीरो तक आता, फिर जीरो से बढ़ता, फिर जीरो तक आता, तो पूरा ट्रायंगल तो जीरो के ऊपर ही बना। ऐसे सोच लो ना, ये ट्रायंगल पूरा ऊपर शिफ्ट हो जाता। तो भाई देखो यहां पे हमें क्या समझ आया, for pure inductive load each switch and diode conducts for T by four. तो यानी यहां स्विच और डायोड का कंडक्शन एकदम बराबर है, स्विच और डायोड का कंडक्शन एकदम बराबर है, that is for T by four, ठीक है। अर्नब बेटा अभी मैं इस लेक्चर पे फोकस कर लूं भाई, अभी तो लिखवाया भाई, अभी तो लिखवाया यहां पे लक्ष्मण, और कैसे बताता भाई ये क्या लिखा है येलो कलर में, पॉइंट रीड करो पूरा कि भैया हमने आई नॉट को सिमेट्रिकल ड्रॉ किया है टाइम एक्सिस के अबाउट ताकि उसका एवरेज जीरो रहे, ठीक है भाई। जब पॉजिटिव वोल्टेज है तब इंडक्टर को चार्ज ही होना है, अगर इंडक्टर को चार्ज होना है, ठीक है, अगर इंडक्टर को चार्ज होना है तो नेगेटिव से पॉजिटिव ही तो लेके जाओगे, पॉजिटिव से नेगेटिव थोड़ी ले जा सकते हो भाई। और अगर जीरो से शुरू करते तो जीरो से फिर बढ़ बढ़ के ऊपर ही जाता, तो ये कभी जीरो के नीचे आता ही नहीं। फिर सोच के देखो, V जब पॉजिटिव है तो L D I by D T positive है, L D I by D T positive है तो करंट विल बी इंक्रीजिंग।
अब देखो भाई, जीरो से टी बाई टू में अगर देखें, बेसिक नेटवर्क ही तो मैं लगा रहा हूं कि वोल्टेज पॉजिटिव है तो इंडक्टर चार्ज होगा। जीरो से टी बाई टू में देखें, we not माने V L is V D C by two, तो हम कहेंगे L D I by D T is V D C by two. अब यहां करंट कहां से कहां जा रहा है? नेगेटिव पीक से पॉजिटिव पीक तक जा रहा है, माइनस I P से I P. कितने टाइम में जा रहा है? टी बाई टू टाइम में जा रहा है, V D C by two. ठीक है, तो यहां से I P क्या हो जाएगा? V D C by into T by four और टू I P, ये आ गया। तो ये मुझे मिल गया पीक करंट। ठीक है, तो यहां पे मुझे क्या मिल गया? ये इंडक्टर का पीक करंट। तो इस टाइप का लॉजिकल क्वेश्चन बेटा आपसे पूछ सकते हैं। एक्चुअली अगर मैं गेट की हिस्ट्री की बात करूं तो गेट ने ना प्योरली इंडक्टिव लोड पे दो ही तरह के सवाल पूछे हैं, एक तो ये पीक करंट निकालने के लिए और एक ये कंडक्शन टाइम वाला। तो ये ध्यान रखना, प्योरली इंडक्टिव लोड में डायोड और स्विच बराबर कंडक्ट करते हैं और पीक करंट कैसे निकाला जाता है, फॉर्मूला याद करने की जरूरत नहीं है, तरीका समझो। अब आ जाओ भाई आर एल लोड पे। ठीक है, अब आ जाते हैं आर एल लोड पे। अब अगर मैं आर एल लोड लेके चलूं बेटा, तो आप जानते हो आर एल लोड में क्या होता है, exponential increase and decrease, correct? Yes sir, ये बात तो हम जानते हैं। यहां पे भी बेटा इसकी पॉजिटिव और नेगेटिव पीक बराबर मानूंगा, so that it is purely AC. लेकिन अब की बार जब मैं करंट की बात करूंगा तो बेटा करंट नेगेटिव पीक से शुरू होकर एक्सपोनेंशियली जाएगा पॉजिटिव पीक तक, फिर पॉजिटिव से नेगेटिव, फिर नेगेटिव से पॉजिटिव, इस टाइप से। ठीक है, यहां पे करंट कैसा आएगा भाई? एक्सपोनेंशियल इन नेचर आएगा। एक्सपोनेंशियल क्यों आ रहा है? Because it is a R L type of a load. बात समझ में आ गई सबको? तो यहां पे भी बेटा इसको मैं बोल देता हूं आई और ये हो गया माइनस आई। ठीक है, ये दो लिमिट्स के बीच में ऑसिलेट कर रहा है, आई और माइनस आई। तो अब मैं कहता हूं यहां पे अगर आर एल लोड के एनालिसिस की बात की जाए तो सबसे पहली बात यहां पे क्या है नोट करने वाली, that I naught is exponential in nature. ठीक है, it oscillates Between I and minus I. अब देखो बेटा, अगर यहाँ पे आप इंटरवल ले लो जीरो से टी बाई टू, बट इस पे भी जाने से पहले ना मैं एक काम करता हूँ, मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ डायोड और स्विच का कंडक्शन। देखो भाई, यहाँ पे वी नॉट तो पॉजिटिव है, देखो फर्स्ट हाफ साइकिल में वी नॉट तो पॉजिटिव है, लेकिन आई नॉट नेगेटिव आ रहा है ना, समझ रहे हो? वी नॉट तो पॉजिटिव है बेटा यहाँ, बट आई नॉट नेगेटिव आ रहा है तो डी वन कंडक्ट कर रहा है। फिर वी नॉट आई नॉट दोनों पॉजिटिव है तो एस वन, फिर यहाँ आई नॉट पॉजिटिव है लेकिन वी नॉट नेगेटिव है तो डी टू, फिर दोनों नेगेटिव है तो एस टू। समझ में आया? तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखें तो डायोड और स्विच का कंडक्शन बराबर नहीं है, स्विच का कंडक्शन डायोड से ज्यादा है। ठीक है, अगर आप ध्यान से देखोगे बेटा तो स्विच का कंडक्शन यहाँ डायोड से ज्यादा है। मैं कैसे पता लगा रहा हूँ कंडक्शन? बेटा ये जो क्वाड्रेंट वाला डायग्राम बनाया था, शुरुआत में करंट नेगेटिव है, देखो आई नॉट यानी एक्स एक्सिस नेगेटिव है और वी नॉट पॉजिटिव है, तो कौन कंडक्ट कर रहा है? D one. V naught positive है, ये कैसे मालूम चला? देखो जीरो से टी बाई टू पूरे इंटरवल में वी नॉट पॉजिटिव रहता है, तो टी बाई टू तक ये वाले इंटरवल में, देखो मैं आपको यहाँ पे दिखा भी देता हूँ। देखो बेटा अब मुझे लगता है आपको क्लियर नजर आ रहा होगा, ये जो ब्लू वाली लाइन है ना, this is T by two, ये जो ब्लू वाली लाइन है this is T by two. तो इस पूरे इंटरवल में वी नॉट आपका पॉजिटिव है, that is V D C by two. ये पूरे इंटरवल में जीरो से लेके टी बाई टू तक, ठीक है, V D C by two है। अब लेकिन इतने रीजन में आपका करंट तो नेगेटिव आ रहा है, अगर वोल्टेज पॉजिटिव है करंट नेगेटिव है माने डायोड कंडक्ट करेगा। फिर आगे वोल्टेज भी पॉजिटिव और ये करंट का जो ग्रीन वाला कर्व है ये करंट भी पॉजिटिव है, तो जब दोनों पॉजिटिव है फर्स्ट क्वाड्रेंट हो गया तो स्विच कंडक्ट करेगा। अब यहाँ पे देखो ये दो ब्लू लाइन के बीच में यानी टी बाई टू और टी के बीच में V D C by two तो नेगेटिव है, ये माइनस है, देखो यहाँ पे माइनस है, लेकिन करंट पॉजिटिव है, करंट पॉजिटिव वोल्टेज नेगेटिव हुआ फोर्थ क्वाड्रेंट, तो डायोड डी टू आया। फिर यहाँ पे वोल्टेज तो अभी भी नेगेटिव है लेकिन करंट भी नेगेटिव हो गया, अगर वोल्टेज और करंट दोनों नेगेटिव हैं थर्ड क्वाड्रेंट यानी आ गया एस टू। तो इस टाइप से मैं स्विचेस डिसाइड कर रहा हूँ, ठीक है, ये बात क्लियर है। अब यहाँ पे बेटा यहाँ देखो, यहाँ पे ये इंटरवल है टी बाई फोर, फिर ये भी है टी बाई फोर, तो टी बाई फोर में डायोड आया, टी बाई फोर में स्विच आया, फिर अगेन टी बाई फोर में डायोड और अगेन टी बाई फोर में स्विच। तो प्योरली इंडक्टिव लोड में क-, आपका स्विच और डायोड बराबर कंडक्ट करते हैं। यहाँ पे दोनों का कंडक्शन अनइक्वल है, स्विच का कंडक्शन डायोड से ज्यादा है, और इसके अंदर तो भाई इसके अंदर तो डायोड आता ही नहीं है, ठीक है। आर लोड में डायोड आता नहीं है, आर एल लोड में डायोड थोड़ा सा आता है और प्योर इंडक्टर में डायोड स्विच के बराबर कंडक्ट करता है, ठीक है। समझ में आई ये बात? तो हम लोग यहां पे क्या कह सकते हैं बेटा, हम यहां पे क्या कहते हैं, diode conducts for a smaller duration as compared to switch. Diode जो है ना स्विच के मुकाबले कम ड्यूरेशन के लिए कंडक्ट करता है। अब देखो बेटा, जीरो से टी बाई टू में आपको क्या पता है, we not है V D C by two. तो एक्चुअली क्या होगा ना, V naught V D C by two होने से अगर आप आउटपुट पे देखें तो आउटपुट को या मेरे लोड को ऐसा लगेगा जैसे एक V D C by two का सोर्स लगा दिया है और यहां पे ये हो गया एक आर एल सर्किट, ठीक है। अब यहां पे बेटा अगर आप ध्यान से देखें तो इनिशियल करंट है माइनस आई। कितना है इनिशियल करंट आपका? माइनस आई। तो हम कहते हैं I zero is minus I, ठीक है। और आई इन्फिनिटी, अगर बेटा इन्फिनिटी की बात करें तो इस सर्किट में इंडक्टर को शॉर्ट कर दोगे तो आई इन्फिनिटी कितना बनेगा, V D C by two R, V D C by two R, ठीक है। और आशुतोष बेटा आई लोड को मैंने क्वाड्रेंट देख के ड्रॉ नहीं किया है, आई लोड को मैंने लोड देख के ड्रॉ किया है। जैसे आर एल लोड है तो एक्सपोनेंशियल बनाया, इंडक्टिव लोड था तो ट्रायंगुलर बनाया, रेजिस्टिव लोड था तो we not वाला ग्राफ बनाया, क्वाड्रेंट कहाँ देखे, ठीक है। मैंने सिर्फ क्या देखा, वोल्टेज का वेवफॉर्म और देखा मैंने लोड। तो वोल्टेज और लोड को देखते हुए मैंने आई नॉट प्लॉट किया, फिर आई नॉट के ग्राफ से जज किया कि कौन सा डायोड कंडक्ट कर रहा है या कौन सी डिवाइस कंडक्ट कर रही है। अब देखो बेटा इसके बेसिस पे अगर हम I T लिखें तो I infinity plus I zero minus I infinity A to the power minus T by tau, ये हो गया। अब लेकिन मैं ये जानता हूं बेटा कि टी बाई टू पे जाके करंट हो जाता है आई। देखो जरा टी बाई टू पे जाके मेरा करंट हो गया था positive peak, that is I. तो अगर मैं यहां पे आई रख दूं तो पहले V D C by two R की टर्म कलेक्ट कर लो, और I T की जगह ना कैपिटल टी बाई टू रख दिया है। अब आई की टर्म्स को अगर एक साथ ले लो तो मैं थोड़ा सा बेटा एक स्टेप डायरेक्ट लिख रहा हूं, उम्मीद करता हूं कि तुम लोगों को समझ आएगा। तो देखो यहां से मिल गया ना मुझे peak current. Purely inductive load में थोड़ा आसानी से मिल गया था, यहां थोड़ी सी मेहनत ज़्यादा लगी क्योंकि यहां आरएल सर्किट की इक्वेशन लिखनी पड़ी, लेकिन पीक करंट आप यहां भी निकाल सकते हो। तो अगर मुझे सिंगल फेज इन्वर्टर पे बहुत अच्छा क्वेश्चन बनाना है तो मैं यहां से बना सकता हूं आरएल लोड से, क्योंकि ये एनालिसिस ना किताबों के अंदर भी नहीं दिया होगा और यहाँ नेटवर्क बहुत अच्छे से कंबाइन हो जाता है Power Electronics से। अब अगले पे आते हैं भाई, अगला लोड क्या लें सर? अगला लेते हैं बेटा आर एल सी ओवर डैम्प्ड। अब जब कभी ओवर डैम्प्ड लोड लेते हो ना तो यहां पे लैगिंग बनाते हैं। क्या होता है देखो मैं लिखवा देता हूं। आरएलसी लोड की जब बात होती है, जब कभी आरएलसी लोड की बात होगी तो यहां पे हम क्या करते हैं ना, we ignore harmonics in I naught and consider only fundamental. क्या करते हैं, सिर्फ बेटा हम फंडामेंटल को ही कंसीडर करके चलते हैं। और क्या होता है अगर प्रैक्टिकल बात की जाए, प्रैक्टिकल बात की जाए ना, तो ओवर डैम्प्ड में जो फंडामेंटल होता है वो लैग करता है, ठीक है। और अगर अंडर डैम्प्ड की बात करें तो फंडामेंटल हमारा लीड करता है, ठीक है। तो हम सारे हार्मोनिक्स इग्नोर करके सिर्फ और सिर्फ क्या कर रहे हैं, फंडामेंटल को ड्रॉ कर रहे हैं। अब बेटा अगर फंडामेंटल हमने यहां से बोल दिया कि लैग कर रहा है, तो देखो मैं पहले तो पीक बना लेता हूं। अब यहां पे देखो अगर फंडामेंटल लैग करेगा तो वो जीरो के थोड़ा बाद से शुरू होगा भाई, इस टाइप से, ठीक है। तो यहां पे अगर हम ध्यान से देखें बेटा तो ये जो फंडामेंटल है ना, ये फाई एंगल लैग कर रहा है। तो यहां पे एक काम करते हैं, देखो ये यहां पे फंडामेंटल आपका लैग कर रहा है, रुको जरा, देखो ये मैंने लैगिंग एंगल ना पहले ही फिक्स कर दिया, अब मेरे लिए वेवफॉर्म ड्रॉ करना थोड़ा सा इजी हो गया। ठीक है, तो यहाँ पे बेटा क्या होगा, अगेन देखो करंट नेगेटिव वोल्टेज पॉजिटिव, तो D1 दोनों positive S1, current negative positive voltage negative D2, दोनों नेगेटिव माने S2, तो ये हो गया आई नॉट। ठीक है, तो यहाँ पे एक ऐसा आ गया लैगिंग पावर फैक्टर आ गया। अब वहीं पे बच्चों अगर हम, अगर हम आरएलसी अंडर डैम्प्ड की बात करते, किसकी बात करते, आरएलसी अंडर डैम्प्ड, तो ये बनता लीडिंग पावर फैक्टर। रवि बेटा जो भी जनरल क्वेरीज होती हैं मेरे बच्चे, आप एएमए सेशन में पूछा करो, ठीक है। क्लास के टाइम पे क्या अगर कंटेंट डिलीवर नहीं कर पाऊंगा तो एएमए में कंटेंट थोड़ी पढ़ा सकता हूं। तो यहां पे बच्चों अगर लीडिंग पावर फैक्टर होगा तो लीडिंग पावर फैक्टर का मतलब है थोड़ा सा पीछे शिफ्टिंग लेना पड़ेगा, ठीक है, थोड़ा सा पहले करंट जीरो होगा वोल्टेज के। तो अब यहां पे देखो कैसे बनेगी वेवफॉर्म, इस टाइप से, ठीक है, इस टाइप से बनेगी भाई। अब यहां पे क्या होगा भाई, यहां पे बच्चों अगर आप देखो, यहां पे अगर आप देखो तो देखो ये जो पिंक वाली लाइन है यहां तक वोल्टेज तो पॉजिटिव है। मैंने क्या बोला आशुतोष अभी लिखवाया बेटा, हार्मोनिक्स इग्नोर किए हैं, ऐसा नहीं है कि हार्मोनिक्स है नहीं। हाँ, अब देखो ये जो पिंक वाली लाइन है यहां तक वोल्टेज तो पॉजिटिव है और करंट भी पॉजिटिव नजर आ रहा है। अगर करंट भी पॉजिटिव नजर आ रहा है that means, that means कि यहां पे कौन कंडक्ट कर रहा है, S1। फिर देखो यार ये पिंक लाइन से ब्लू लाइन, ब्लू लाइन तक वोल्टेज तो पॉजिटिव है बट यहां करंट नेगेटिव हो गया है। वोल्टेज पॉजिटिव और करंट नेगेटिव है माने डायोड कंडक्ट कर रहा है। फिर देखो ब्लू लाइन से पिंक लाइन, यहां पे वोल्टेज भी नेगेटिव रहती है और करंट भी नेगेटिव है यानी S2। फिर पिंक लाइन से ब्लू लाइन, वोल्टेज अभी भी नेगेटिव है लेकिन करंट पॉजिटिव हो गया माने कि D2। ठीक है, तो यहां पे क्या कंडक्शन बनेगा बेटा, यहां पे सबसे पहले S1, फिर D1, फिर S2, फिर D2। अब देखो बेटा, ये पहला ऐसा लोड है जहां स्विच के बाद डायोड आ रहा है। देखो यहां डायोड के बाद स्विच, डायोड के बाद स्विच, डायोड के बाद switch. RLC underdamped is the only load where the anti-parallel diode conducts after the switch turns off. ठीक है, तो हम यहां पे क्या बोलते हैं, अंडरडैम्प्ड लोड के लिए anti parallel diode, anti parallel diode conducts after switch turns off. अब बेटा क्या होता है ना, जब जब एंटी पैरेलल डायोड कंडक्ट करेगा, जब जब एंटी पैरेलल डायोड कंडक्ट करेगा तब तब स्विच हो जाएगा रिवर्स बायस। ठीक है, whenever anti parallel diode conducts, क्योंकि वो एंटी पैरेलल है, उल्टा लगा है, स्विच बिकम्स रिवर्स बायस्ड, तो it leads to load commutation. क्या हो जाता है यहां पे, लोड कम्यूटेशन। अब अगर मेरे बच्चों मैं आपसे ये पूछूं कि सर्किट टर्न ऑफ टाइम क्या होगा, सर्किट टर्न ऑफ टाइम उतनी देर का होगा जितनी देर डायोड कंडक्ट करेगा। क्यों? क्योंकि जब तक डायोड कंडक्ट करेगा उतनी देर तक स्विच रिवर्स बायस रहेगा। अब ये कैसे मालूम चले कि भाई डायोड कितनी देर तक कंडक्ट करेगा? बेटा जो भी इसका पावर फैक्टर एंगल है वही एंगल है डायोड के कंडक्शन का। समझ रहे हो? जो भी इसका पावर फैक्टर एंगल है वही एंगल है डायोड के कंडक्शन का। सर्किट टर्न ऑफ टाइम क्या होगा? That is time of diode conduction. अब सर डायोड कितनी देर के लिए कंडक्ट कर रहा है? बेटा डायोड कंडक्ट करेगा for phi by omega. Phi by omega क्यों? एंगल से मैं टाइम में आ गया। अब ये फाई कितना होगा? बेटा लीडिंग पावर फैक्टर है तो tan inverse X C minus XL by R. समझे? ये बात समझ में आई बेटा? लीडिंग पावर फैक्टर है इसीलिए एक्सी माइनस एक्सएल किया है। This is very very important from GATE point of view. इस पे मैंने एक चैलेंजर सीरीज का न्यूमेरिकल भी दिया था आपको, इसी कंसेप्ट पे बेस्ड था। ये क्लियर हुआ? तो बेटा आरएलसी अंडरडैम्ड एक इकलौता ऐसा लोड है जहां लोड कम्यूटेशन देखने मिलता है। ठीक है, चलो जी, अब इसके बाद बेटा अगर एनालिसिस हम और करें, मैंने देखो आपको अलग-अलग तरह के लोड्स के बारे में तो बता दिया है, R load, L load, R L load, ये सब चीजें मैंने आपको बता दी हैं। अब अगर मैं यहां पे बात करूं बेटा फोरियर सीरीज की, तो we not क्या होगा, एक स्क्वायर वेव है, स्क्वायर वेव की फोरियर सीरीज आपको अच्छे से पता होनी चाहिए, four into peak value by n pi sine n omega naught t, two V D C by n pi sine n omega naught t. तो ये आ गई भाई फोरियर सीरीज। अब मान लो कि अगर बेटा हम एक जनरल लोड मान के चलें, एक जनरल लोड मान के चलें आर एल सी लोड, ठीक है। अगर मैं मान के चलूं कि लोड इज आर एल सी, तो मैं कहूंगा एनथ हार्मोनिक के लिए इंपिडेंस क्या होगी, एनथ हार्मोनिक की फ्रीक्वेंसी एन ओमेगा नॉट होगी ना, तो आप यहां पे क्या बोलोगे, R plus J N omega naught L minus one by N omega naught C. अब यहां पे ये जो जेड एन है बेटा, ये आ जाएगा mod Z N angle phi N. तो मॉड जेड एन तो ये हो गया, और फाई एन क्या हो गया, टेन इनवर्स ये आ गया, है ना, ये आ गया। अब मैं क्या कहता हूं बेटा कि अगर मुझे एनथ हार्मोनिक का करंट चाहिए तो वो क्या होगा, V naught N by Z N angle phi N. इस लॉजिक से अगर मैं आई नॉट की फोरियर सीरीज लिखूं तो ये होगा two V D C by n pi mod Z N sine n omega naught t minus phi n, है ना। इस टाइप से आप कोई भी हार्मोनिक का करंट निकाल सकते हो अगर आपको वोल्टेज की फोरियर सीरीज मालूम है। अब इसके अलावा देखो क्या होता है, अगर मैं बात करूं बेटा प्योर इंडक्टिव लोड की, तब क्या होगा, तब ये जो Zn है ये बनेगा J N omega naught L, यानी N omega naught L और एंगल 90। अब V naught N जो है nth harmonic voltage का, that is proportional to 1 by N. I naught N which is V naught N by Z N, Z N में भी देखो एक एन है, तो it will be proportional to 1 by N square. So harmonics are reduced in current. बात समझ में आई भाई? मैंने क्या बोला, अगर वोल्टेज के हार्मोनिक देखोगे तो हर हार्मोनिक के नीचे एन आ रहा है, करेक्ट। अगर आप देखो हर हार्मोनिक के नीचे एन आ रहा है, लेकिन जब यहां इंपिडेंस में भी एन आ गया तब यहां करंट में बन गया वन बाय एन स्क्वायर, जिसका मतलब करंट का हार्मोनिक वोल्टेज से काफी कम हो गया। जैसे देखो वोल्टेज का फिफ्थ हार्मोनिक देखोगे तो वन बाय फाइव के प्रोपोर्शनल होगा, जबकि करंट का fifth harmonic one by twenty five के प्रोपोर्शनल है। बात क्लियर हो गई। अब अगली चीज अगर देखो बेटा, we not एक स्क्वायर वेव है, स्क्वायर वेव की जो आरएमएस होती है वो उसकी पीक के बराबर होती है, वीडीसी बाई टू। और अगर मैं we not के फंडामेंटल पीक की बात करूं, फंडामेंटल पीक, तो ये है two V D C by pi, जिसका मतलब V naught one R M S क्या होगा। अब यहां से पता है आप डिस्टॉर्शन फैक्टर निकाल सकते हो, which is fundamental R M S by total R M S. अगर फंडामेंटल बाय टोटल करोगे तो it will be two root two by pi, यानी पॉइंट नाइन। और अगर यहां से टी एच डी निकाला, देखो रहे हो ये सिंगल फेज रेक्टिफायर वाली वैल्यू आ गई। सिंगल फेज रेक्टिफायर में भी two root two by pi आया था, तो 48.34%। समझे जी? क्या समझे कि यहाँ पे same as single phase rectifier आता है। और सर इस डेरिवेशन का क्या सिग्निफिकेंस है, ये आपने क्यों कराया? बेटा यहाँ से मैंने क्या समझाने की कोशिश की कि एक वीएसआई के अंदर लोड में इंडक्टेंस होना प्रेफरेबल है, क्योंकि लोड में इंडक्टेंस होने से करंट के हार्मोनिक्स कम हो जाते हैं। तो it is always preferable to have a inductive load in case of voltage source inverter. समझ में आया? तो बेटा मैंने आपको एक एक लोड बहुत बारीकी से एक्सप्लेन कर दिया है। और मैं आपको एक सिंपल सी बात बताऊं ना, वेवफॉर्म आपको मिल जाएंगी बुक्स के अंदर, बट इतना एनालिसिस, जैसे एल लोड का पूरा डिटेल हमने देखा, आर एल लोड के अंदर पूरा नेटवर्क से रिलेट किया, आर एल सी के अंदर मैंने आपको बताया लोड कम्यूटेशन के बारे में, इतना डिटेल में आपको नहीं मिलेगा, जनरली आपको ये वाला एनालिसिस मिलेगा। लेकिन अगर क्वेश्चन अच्छा फ्रेम करना है तो लोड के ऊपर क्वेश्चन बहुत अच्छे से फ्रेम किया जा सकता है। अब जरा ये क्वेश्चन देखो बेटा, A single phase inverter has square wave output. What is the percentage of third harmonic in relation to fundamental? Third harmonic का फंडामेंटल से कितना परसेंटेज है? यानी कि अगर मैं कहूं कि फंडामेंटल 100% है तो थर्ड हार्मोनिक कितना परसेंट होगा? बताओ भाई, ये तो इजी है, बहुत इजीली सभी बच्चे इसका आंसर दे सकते हैं। और मुझे बताओ मजा आया कि नहीं आया? एक एक कंसेप्ट हमने पूरा बारीकी से पढ़ा है, है ना। एक एक लोड का वेवफॉर्म एनालाइज करना, कौन सी डिवाइस कंडक्ट कर रही है ये देखना, फिर उसका कितना करंट बन रहा है, उसके करंट की इक्वेशन क्या है, एक एक चीज हमने डिटेल में एनालाइज की है, ठीक है। इसीलिए मैंने single phase half bridge inverter को इतना टाइम दिया है, क्योंकि अब जब कल हम फुल ब्रिज करेंगे ना, मतलब मंडे को, तो बहुत इजीली चीजें समझ आएंगी। देखो we not three क्या होगा भाई, अगर पीक वैल्यू की बात करें two V D C by three pi, और we not one क्या है, कैप का मतलब बेटा पीक होता है, ठीक है। तो इसने पूछा थर्ड हार्मोनिक फंडामेंटल का कितना परसेंटेज है, तो that is one by three और thirty three point three three percent. अगर ये सेकंड हार्मोनिक या फोर्थ हार्मोनिक पूछता तो जीरो, क्योंकि इवन हार्मोनिक एग्जिस्ट ही नहीं करते हैं। अगला देखो भाई, a single phase half bridge inverter is operated from 24 volt source and supplies power to a resistive load. What is the total harmonic distortion? बताइए, बताइए भाई, टोटल हार्मोनिक डिस्टॉर्शन क्या होगा?
जल्दी से बोलो क्या आएगा आंसर, कितना आ रहा है? ये तो आपको पता ही है बेटा, अभी तो निकाला है, same as single phase rectifier. चलो अगला देखो भाई, A series load consists of R, L, C and a thyristor for self commutation. Self commutation माने load commutation. What should be maximum value of C? है ना, सेल्फ कम्यूटेशन का यहां पे मतलब है लोड कम्यूटेशन, <coughs> तो उसके लिए C का वैल्यू कितना होगा? तो यहां पे क्या करोगे भाई, देखो ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है। यहां पे फॉर सेल्फ कम्यूटेशन यहां पे कैसा सर्किट होना चाहिए? Under damped. अगर अंडर डैम्प्ड है तो R must be less than half root L by C, या फिर C must be less than L by four R square, यानी कितना twenty five by four into two point four का स्क्वायर। कितना आएगा भाई? One point zero eight five microfarad. तो ये आ गई मैक्सिमम वैल्यू, ठीक है, ये आ गई ना मैक्सिमम वैल्यू। सही बात है, अंडर डैम्प्ड के लिए zeta must be less than one. तो ये आपके पास आ गया what is the maximum value of capacitor. Clear हुआ भाई? क्लियर हो गया? चलो तो दैट्स ऑल फॉर टुडे बच्चा। और जो लोग प्लस पे आना चाहते हैं जल्दी से आ जाओ बेटा, पावर सिस्टम का कोर्स ताबड़तोड़ तरीके से चल रहा है। यहाँ पे लाइव क्लासेस दी जा रही हैं जहां आप टीचर से बात कर सकते हो ऑडियो पे। कॉम्प्रिहेंसिव के अलावा क्रैश कोर्सेज दिए जा रहे हैं, डेली असाइनमेंट मिलता है जो कि आप घर से प्रैक्टिस कर सकते हो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मिलते हैं, हर संडे आपका टेस्ट होता है, सारे डाउट्स के लिए बेटा आपको वीडियो सोल्यूशन प्रोवाइडेड होता है आस्क का डाउट फीचर के अंदर। और इसके अलावा मेरे बच्चों यहाँ पे GATE, ESE, psu सबकी तैयारी कराई जाती है, ठीक है।
इसके अलावा अगर आप बात करें आइकॉनिक की, तो आइकॉनिक में आपको प्लस के सारे बेनिफिट्स के साथ पर्सनल कोच मिलेगा। ये पूरा स्टडी प्लानर आपका बनवाएगा, टीचर्स आपको गाइड करेंगे in the study booster session, आपको मिलेगा separate test analysis, study material और डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग इंस्ट्रक्टर रहेंगे जो कि आपके डाउट लाइव आंसर करेंगे। आपको बस यहाँ पे कोड क्या लगा देना है, अंकित ESE, जिससे मिलेगा immediate discount and you will come under my personal guidance. ठीक है, अब यहाँ पे बेटा देखो मेरा एट्थ ऑफ September से इसी वेंसडे से पावर सिस्टम का कोर्स चालू हुआ है जो नाइनटीन्थ ऑफ अक्टूबर तक चलेगा। यहाँ पे बेटा डेली थ्री आवर्स आपकी क्लास हो रही है, इसमें हजार से ज़्यादा हम क्वेश्चन करेंगे, हैंड रिटन नोट्स प्रोवाइडेड रहेंगे, सारे डाउट आपके आंसर किए जाएँगे और हर संडे आपका टेस्ट भी होगा। अदर देन दैट ये नए बैचेस आ गए हैं बेटा। ESE प्रीलिम्स के लिए जीएस का बैच सी स्टार्ट हो रहा है, Aarohan for 2023 batch H start हो रहा है और सिमिलरली फॉर ECE ऑल्सो। और for English speaking student we are starting Verve batch D for GATE 2023। ठीक है, और प्राइसेस बहुत ही जल्द बढ़ने वाले हैं बेटा, इसीलिए जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लो using the code Ankit ESE। अभी ज्वाइन करने पे आपको मिनिमम प्राइस मिल रहा है। और यहाँ पे आस्क का डाउट फीचर भी लॉन्च हो गया है बेटा, जहाँ आप अनलिमिटेड डाउट पूछ सकते हैं, कभी भी कहीं से भी डाउट पूछ सकते हैं, आपको बस पिक्चर अपलोड करनी है। और इसके अलावा आपको एग्जैक्ट मैच मिलेगा क्वेश्चन का अगर किसी ने पूछा है, और इंस्टेंट सोल्यूशन मिलेगा। लेकिन अगर आप क्वेश्चन पहली बार पूछ रहे हो, नया क्वेश्चन है, तो you will get the video solution in high quality but after a certain time. और यहाँ पे अगर सिक्स मंथ्स लेते हो बेटा, अभी तो आपको थ्री मंथ्स एक्स्ट्रा दिया जा रहा है, फोर्टी टू परसेंट की सेविंग आप कर सकते हो। But still I would recommend that you go for two year, क्योंकि कॉन्सेप्ट्स को बेसिक से एडवांस लेवल तक डेवलप करने में दो साल अक्सर लग जाते हैं। कोड आप जानते हो बेटा अंकित ESE, और इस अमाउंट को ना एज अ इन्वेस्टमेंट देखो अपनी एजुकेशन में, क्योंकि अगर एजुकेशन में इन्वेस्ट करोगे तो कल को इसका मल्टीपल टाइम्स पैसा आप कमा सकते हो। और फिर भी जो बच्चे फाइनेंशियली चैलेंज्ड हैं उनको Unacademy ये सब्सक्रिप्शन ईएमआई पे और एजुकेशन लोन की सुविधा पे भी देता है। और सबसे बेहतरीन सब्सक्रिप्शन है बेटा आइकॉनिक, क्योंकि यहाँ पे दो साल आपके साथ जब एक टॉपर वर्क करेगा तो डेफिनेटली आपकी परफॉर्मेंस में बहुत मेजर इंप्रूवमेंट आएगा and you can also aspire to crack exam under hundred और अंडर टेन रैंक। ये मेरा Unacademy प्रोफाइल है, आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो। This is my Telegram channel जहां होती हैं daily quizzes. So thank you everyone, like share subscribe करना ना भूलें और कमेंट जरूर करें वीडियो कैसा लगा। क-, अब मिलेंगे हम लोग मंडे को same time same place and we will discuss full bridge inverter. तब तक ऐसे ही मचाते रहो, फोड़ते रहो। Let's crack it.